हलो फ्रेंट्स मैं रोसम अंदीप और आपका स्वागत करता हूँ अपने यूट्व चैनल मस्ती वित मास्टरमान तो प्रेंट्स आज का वीडियो बहुत ही मज़ेदार होने वाली है दोब्तों आज की रिल गाने कितने अधुनुक हो चली है या तो आप देखी रहे हैं आज सिलगभग सबा 200 बर्स पूर्ग यूरोप के कुछ उत्साही इंजिनियोरों ने इस बात की कल्पना की थी क्यों एक ऐसा गाली तयार करें जिसे घोड़े के अस्थान पर मसीन द्वारा चला जा सके इस दिसा में अनेक लोगों ने परियास भी किया किन्तु सरपर्थम 1779 इस्वी में फ्रांसेसी सिना ने एक इंजिनियर निकोलस जो थे कुगरों ने भाव से चलने वाली एक गाली की निर्मान किया यह एक तोप गाली थी लेकिन यह सोर करने के अलावा चिंगारियां में बहुत छोड़ती थी इसमें घोला गाली इसे अधिक खर्चाता था कुछ समय बाद इसका एक पहिया तूट गया जिससे यह उलट गई यह गाली अधिक उप्योगी नहीं थी यह तही से सास्तरा गा पर चलने के अलावा पट्रियों पर चलाया गया लेकिन कुछ दिनों के बाद इस इनकी गाली में आग लग गई जिसकी वजह से यह नस्ट हो गया आई यह दिखाते हैं उसका एक छोटा सा नमूना इससे बाद बाद में बैग्यान को ने उसे बनाने का धांचा तयार करके आपको दिखाने का प्रयाज किया है इसके गुल के अधार पर इस इंजन गाली का नाम बफिंग डेविल रखा गया बफिंग डेविल का मतब होता है चुप-चुप करने वाला सेतान जब सबसे पहली बार यह पट्रियों पर दोरने लगी तो चिंगारिया देती वे जब दोरी तो आसपास के लोग इसे भूश किया सेतान समझे भाग देए थे त्रेवी थिक बड़ा सासी आदमी था उसने गाली जलने के बाद बर्स अथारा सो तीन इसी में दूसरी भाफ इंजन गाली बनाई तथा उसे चला कर करनवाल से लंदन सक ले गया इस स्यात्रा में इंजन का क्रशुमर निकल गया था त्रेवी थिक ने सोचा भाफ इंजन गाड़ी को सड़को स्पे नहीं चला कि अगर इस लुह की पट्टी उपर ही चलाया जाए तो इसकी बदिता आनि बेलिडिटी ज्यादा हो सकती है प्रिचर्ड ट्रेविथिक ने कंपनी से बात करके करनावली से लेकर लंदन तक पट्रियां भी चादिया उसके बाद खुद इसका ड्राइबर बनके आगे चलने लगे उसके बाद क्या हुआ आगे दिखाते हैं ड्राइबर बनके जब चला तो कुछ रूटे रे डाकू भी होते थे उसमें और हम वो कैसे ड्राइबर को फूशा करके समान नीचे भी ठेक वादे थे आव ताकि उलूट को ले जा सके देखिए रोचे के वीडियो बहुत अमेजिंग आने वाले मजा आएगा आपको प्रक्ति तो ये ये चली ले ले ये ले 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 ये ले तो लिए यह समान भी फिर से मान रे आपको इस दो लिए विद्धर वाला कानित सुना होगा तो बंदर उपर से नीमोन फिकता है अना ताकि चार्ड आलमा उपर से चाल नेमो बंदर फिक दंपिया सुसी कहार है बस मजहाने वाला है आप देखे क्लियों पर चिटें जा रहूं है आगे यार मत जा आगे ओहो ऐसी बात है यह दिखा रही यहाँ से तो एक अरी अरी एक बंबु लखी एक लखडी लखी लखी थी फिर भी ट्रेन पार हो रही वह आज कल तो ट्रेन पलड जाते हैं यार सच में पहले की जमाने कुछ अरे-अरे यह टौमी भी गजब है चलो देखते घार मेरे जमान मेरा जंगल मे आ गया तुम सब ने अल गया पक्ट्रिया भी हदियोने कशला है या cavity जोद लाके आ य के आगए चलो अब पार हो सकता है चलो अब इस गोड़ दो कर दो हो तुम अपने रास्ते ट्रेन शुरू हो गई और ट्रेन जाने भी रग गई दोस्तों ड्रेचु महराज भी वही खड़े हैं अब देखियो क्या करते हैं अच्छा तुम चल दिये तो हम भी अब चल लेते हैं अब रहनिश यहां कोई फादा नहीं आई अरे वाह अरे वाह ट्रेन तो बड़ा गजब का था यहार पहले जूलुति और टौमी अभी तक भागर आं यार यह देखो यह क्या है यह गुफा और यह ट्रेन रूम की अभाई अब आप घट की मारू है बैक ओ हो तो यह है हमारे गाउ माता अंधर वह जा आवाद है आज कल तो ट्रेन रुखती नहीं है चलो अच्छी बात है की ट्रेन रूब गई पीछे भी आगे आगे देखो क्या हुता है अरे गुफा से निकल गी टेन गुफा से निकली है अब पहुंचने वाली है लेकिन कुछ आगे दूर देखे चलने पर क्या होता है अमेजिंग वीडियो है यह आप देख सकते हैं मजा आने वाला है बस पूरा वीडियो देखे तो आगे क्या हो रहा यह गुफास निकल वीटेन आगे एक ट्रैक मिलता है साइब ट्रैक पे देखे अरे यह ट्रैक पे लगे हुए है औहो ट्रेक चेंज करना है ओ ट्रेक तो चेंज ही नहीं हो रहा है ओ सीट ट्रेन आ रही है अरे जल्दी कर दो यार जल्दी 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 ट्रेन आ गई जल्दी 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 अब ओ हो कुशिस करो चोल लगा के आई साइल अरे कोई बात नहीं यार जल्दी करो ट्रेन आ ग कर देखो इंजन को ब्रेक मारते मारते उसका डबा आगे बढ़ गया दूसरी पट्री पे यह हुई ना बाद गजब दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो आपसे रिक्वेस्ट करूंगा मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर करें लायक भी कर दें आपसे रिक्वेस्ट करता हूं इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेयर करें ताके हमें पुर्थान मिले मैं अच्छी स अच्छी वीडियो आप तक पहुंचा सब्सक्राइब ना के ठीक है दोस्तों तो मैं चलता हूं जैहिंद बाइब